फ्रेंड्स, आज बनाते हैं Sevai Custard Faluda. माशाल्लाह, जो देखने में नहीं खाने में भी मज़ेदार है, एकदम ठंडक और बहुत ही मज़े का बनता है। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Faiz Ansari Nisha rasoi। आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और दिल से स्वागत करती हूँ अपने सभी यूट्यूब फैमिली का। जैसे कि हम सभी जानते हैं, गर्मियाँ स्टार्ट हो गई और ठंडा ठंडा खाने के लिए बहुत मन होता है। फ़लूदा खाने के लिए बाहर जाते हैं, हम घर में ही बनाएंगे, घर के इंग्रेडिएंट से बनाएंगे, वो भी बहुत मज़े का। चलते हैं और देख लेते हैं कैसे बनता है। तो यहाँ सबसे पहले चाहिए हमें सेवइयाँ, जिसको हम अगर बोले तो जवे भी कह देते हैं, लेकिन इस तरह की सेवइयाँ आप घर में भी तोड़ सकते हैं। लेकिन यहाँ मैंने रेडीमेड यूज़ करी जिसका पैकेट सिर्फ दस रुपये का है। छोटा सा पैकेट ले लिया, बिल्कुल मिनी पैकेट है। सबसे पहले डालेंगे एक चम्मच भरकर यहाँ पर असली घी। तो यहाँ मैं असली घी का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो यहाँ पर डालडा घी का भी यूज़ कर सकते हैं। और जब मैंने पैकेट लिया है इसके अंदर डेढ़ कप निकली है हमारी सेवइयाँ, तो डेढ़ कप से थोड़ी सी कम है। और यहाँ पर इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर हल्के से इसको भून, इसको फ्राई करेंगे, यानी कि जैसे इसका कलर चेंज होगा तब तक हम इसे भूनते रहेंगे और गैस का फ्लेम यहाँ पर लो टू मीडियम रखेंगे। तो लो टू मीडियम फ्लेम पर जैसे इसका कलर चेंज होएगा फ़ौरन से हम इसे हटा लेंगे और इसे नीचे रख लेंगे। तो देखते ही देखते यहाँ पर हमारा कलर चेंज हो गया है सेवइयों का। अब हम क्या करेंगे, हम इसे निकालना नहीं है, इसी को इसी के अंदर हम छोड़ देंगे। अब यहाँ पर हम दूध का इस्तेमाल करेंगे। तो दूध हम लेंगे यहाँ पर अमूल का। आपके यहाँ जो रेगुलर वाला दूध आता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैं अमूल का दूध ले रही हूँ और अमूल के दूध में काफ़ी क्रीम होती है, काफ़ी फैट होता है, तो यहाँ पर मैं अमूल का दूध में ही बना रही हूँ। तो यहाँ पर आपका एक किलो से कम थोड़ा सा लग सकता है, आधा किलो से ज़्यादा लग सकता है। तो फ़िलहाल यहाँ पर मैंने अभी एक थैली डाल दी है, यहाँ पर दूसरी थैली भी खोल ली है। अब यहाँ पर जैसे जैसे आपको लगे, तो अगर आपकी सेवइयाँ ज़्यादा हैं तो यहाँ पर मैंने डेढ़ कप के हिसाब के आपको सामान बता रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ कप ले ली है सेवई और यहाँ पर आधा किलो की थैली मैंने बिल्कुल पूरी डाल दी है और आधा किलो में से आधी चली गई, यानी कि यहाँ पर हमारा तीन पा दूध इसमें लग चुका है। अब इसे चढ़ा देते हैं गैस के ऊपर। तो सेवइयाँ मैंने साथ में ही डाल दी हैं। अब लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे छोड़ देते हैं पकने के लिए और आगे की कर लेते हैं तैयारी। अब यहाँ चाहिए हमें कस्टर्ड पाउडर, तो जो कि ऑलरेडी वैनिला का है, आप चाहें कोई और भी फ्लेवर इसमें ले सकते हैं। अगर आपका विदाउट फ्लेवर का है तो आप यहाँ उसका एसेंस ले सकते हैं। अब यहाँ डालेंगे मिल्क पाउडर, जो कि मैं ले रही हूँ तीन टेबल भरकर मिल्क पाउडर। तो यहाँ पर देखिए इस तरह की मैंने डाल लिया है मिल्क पाउडर। थोड़ा ज़्यादा डालें टेस्ट आने के लिए। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो आप क्या करें, दूध को थोड़ा सा पका के थिक कर लें और यहाँ पर बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा। अगर आप वो भी नहीं है तो आप थोड़े से दस बारह काजू को ग्राइंड करके मिक्सर जार के अंदर वो डाल दें। आप रूम टेम्परेचर का इसके अंदर दूध डाल देंगे। यहाँ पे दूध याद रखें, यहाँ पर आपको गर्म नहीं डालना है, ठंडा दूध डालना है। तो यहाँ पे कच्चा पक्का आप कुछ भी ले सकते हैं। या मैं नॉर्मली थैली का जैसा दूध था वो मैंने इसके अंदर डाल दिया है।
तो कम से कम एक कप दूध के अंदर अच्छे से इसे घोल लेंगे। और तो गर्म दूध से क्या होता है, अगर हम गर्म दूध इसके अंदर डालेंगे तो वो उसके अंदर गुठलियाँ पड़ जाएंगी, लम्स पड़ जाएंगे, वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे, काफ़ी मुश्किल पड़ जाते हैं।
लम्स निकालने के लिए तो यहाँ।
पर हम क्या करेंगे, इसे लम्स पड़ने ही नहीं देंगे, इसीलिए हम नॉर्मल दूध डालेंगे, रूम टेम्परेचर का डालेंगे या फिर आप ठंडा भी डाल सकते हैं। देखिए यहाँ पर हमारा अच्छे से ये घुल चुका है और इसके अंदर एक भी लम्स बिल्कुल नहीं रहे। अब हम क्या करेंगे, इसे अब रख देंगे साइड में, चलते हैं अपने दूध की तरफ। तो हमारा सिमई वाला दूध अच्छे से पक रहा है। गैस का फ्लेम मैंने लो टू मीडियम कर रखा था, थोड़ा सा तेज़ कर लेती हूँ क्योंकि यहाँ पर अब मैं आ चुकी हूँ गैस की साइड, क्योंकि यहाँ पर हमारे गैस की साइड आने के बाद हमें इसे चलाना है और चलाकर अब हम इसे अच्छे से बॉईल ले लेंगे। थोड़ा गैस का फ्लेम मैंने तेज़ कर दिया है। जब तक मैं कस्टर्ड और मिल्क पाउडर से और दूध बना बना कर रख रही थी, यानी कि लिक्विड बना कर रख रही थी, तब मैंने लो टू मीडियम कर रखा था, कभी हमारा दूध नहीं निकल जाए सिमई वाला। तो दूध में हमारे अच्छे से बॉईल आ चुका है। यहाँ पे एक से दो मिनट अच्छे से पका लेंगे, थोड़ा सा गैस का फ्लेम तेज़ करके। तो देखिए गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पे तेज़ कर दिया है। हमारी सेवइयों को पकते पकते पूरे दो से ढाई मिनट हो चुके हैं और गैस का फ्लेम मैंने तेज़ कर दिया है और थोड़ा सा मंदा भी कर देती हूँ, तेज़ भी करती हूँ, जब जब ज़रूरत लगे आप इसे तेज़ भी कर सकते हैं, मंदा भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे चीनी डालेंगे आप अपने टेस्ट के हिसाब से। यहाँ पर मैं एक कप चीनी डाल रही हूँ। तो यहाँ पर जैसे कि मैंने बताया आपको तीन पा दूध है, यानी कि एक थैली और आधी थैली, यानी कि एक किलो से थोड़ा सा कम है और आधा किलो से थोड़ा सा ज़्यादा है। तो लगभग इसके अंदर मैंने चीनी डाल दी है। चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से रख सकते हैं, वैसे मैंने एक कप डाल दी है। अब चीनी डालने के बाद गैस का फ्लेम मैं थोड़ा सा फिर से हाई कर रही हूँ और हाई करने के बाद हमारी चीनी सारी डिसोल्व हो जाएगी, अच्छे से इसे पक जाएगी। तो चीनी डालने के बाद यहाँ पर मैं हाई फ्लेम पर एक मिनट इसे फिर से पका लूँगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने गैस का फ्लेम हाई कर दिया है और हाई फ्लेम पर फिर से इसे पका लिया है चीनी डालने के बाद, ताकि हमारी चीनी सारी डिसोल्व हो जाए और अच्छे से ये पक जाए, इसके अंदर कच्चापन बिल्कुल भी ना रहे। तो काफ़ी देर से पक गया है। इसके अंदर टोटल यहाँ पर मेरे चार मिनट लग चुके हैं पकते पकते सेवइयों को। अब यहाँ पर मैंने मिल्क पाउडर और कस्टर्ड पाउडर जो घोला था वो इसके अंदर डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके एक हाथ से डालते जाएंगे, दूसरे हाथ से चलाते जाएंगे। अगर हमने सारा एक साथ डाल दिया है और इसको चलाया नहीं तो इसके अंदर लम्स पड़ जाएंगे और इसके अंदर बिल्कुल भी टेस्ट नहीं आएगा, इसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी। और जैसे जैसे आप डालेंगे देखेंगे यहाँ पर डालते ही यहाँ पे थोड़ा सा जो हमारी सेवई दूध है ये थोड़ा सा एकदम से थिक होने चालू हो जाता है। तो सबसे मेन पॉइंट आ जाता है हमारा यहाँ पे हम कस्टर्ड वाला दूध और मिल्क पाउडर वाला दूध डालने के बाद कितनी देर तक पकाएंगे। तो यहाँ पे सिर्फ हमें यहाँ पर एक मिनट पकाना है लो टू मीडियम फ्लेम पर। तो गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे और इसे छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दिया है रूम टेम्परेचर पे आने के लिए। और जब ये बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा तो छोड़ेंगे इसे किसी बॉल्स में करके या किसी भी चीज़ में करके आप इसे डाल देंगे फ्रिज के अंदर ताकि ये चिल्ड हो जाए। तो यहाँ पर ही ठंडा हो चुका है। अब मैं इसे थोड़ा सा पलट देती हूँ और पलटने के बाद इसे रख देती हूँ फ्रिज के अंदर चिल्ड होने के लिए, क्योंकि फ़ालूदा जो होता है बिल्कुल चिल्ड ही बढ़िया लगता है माशाल्लाह, उसे खाने में ज़बरदस्त मज़ा आता है।
तो यहाँ पर मैं इसे पलट रही हूँ अपने बॉल्स के अंदर और बॉल्स के अंदर पलटने के बाद सीधा डालेंगे इसे फ्रिज के अंदर ताकि जल्दी से ठंडा हो जाए, खाने में ज़बरदस्त मज़ा आए। अगर वीडियो आपको मेरी पसंद आ जाए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन का बटन याद से प्रेस कर लेना ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो यहाँ पे थोड़े से मैंने अनार के दाने ले लिए हैं, पिस्ता, काजू, टूटी फूटी डाल दी है और थोड़े से बादाम भी डाल रही हूँ कट करके और पिस्ते से भी करेंगे इसे गार्निश। तो वो आप अपनी पसंद से डाल सकते हैं, जो आपको पसंद हो, जो आपके घर में अवेलेबल हो वो उससे आप कर सकते हैं इसे डेकोरेट। तो माशाल्लाह मज़ा आ गया, देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। तो बन गया मज़ेदार घर के इंग्रेडिएंट से बना डाला हमने फ़लूदा। तो Sevai Faluda, custard falooda कह सकते हैं इसे, Sevai Custard Faluda भी कह सकते हैं। तो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब इसे निकाल लेते हैं, अपने तरीके से करेंगे इसे गार्निश। तो इसे गार्निश करेंगे हम गिलास के अंदर और किस तरह करेंगे आप देख सकते हैं। इसकी थिकनेस माशाल्लाह से कितनी गज़ब की है, एकदम चिल्ड हो रहा है माशाल्लाह, बहुत ही यम्मी, बहुत ही यम्मी लग रहा है देखने में भी, खाने में तो गज़ब ढा देगा। तो माशाल्लाह निकाल लेते हैं इसे गिलास के अंदर। तो देखिए इस तरह बिल्कुल बाज़ार जैसा बना है, बाज़ार से कहीं ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी बना दिया है। यहाँ पर हमने अनार भी डाल दिए छील के। आप चाहें तो यहाँ पर रूह अफ़ज़ा का इस्तेमाल कर सकते हैं, सब्जा के बीज का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं सीधा डाल रही हूँ अनार। और इसके ऊपर डालेंगे अपना फालूदा। तो मैंने यहाँ फालूदा डाल दिया है। अब इसको गार्निश करेंगे आइसक्रीम से। तो यहाँ पर मैं आइसक्रीम ले रही हूँ। तो यहाँ पर आप अपनी पसंद से कोई भी अपनी पसंद की आइसक्रीम इसके अंदर डाल सकते हैं। आइसक्रीम डालना ऑप्शनल है, लेकिन डालेंगे तो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा, बहुत ही मज़े का लेगा हमारा कस्टर्ड सिमई वाला फ़लूदा। तो माशाल्लाह मैंने इसे गार्निश कर दिया, पिस्ता, काजू, बादाम और यहाँ पर मैंने टूटी फूटी भी डाल दी है, आइसक्रीम ले ली है। अपनी पसंद से आप आइसक्रीम ले सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए चैनल को SUBSCRIBE Kare और अगर मेरी बहन की शादी का अभी तक आपने ब्लॉग नहीं देखा तो प्लीज़ जल्दी से देख लीजिए। हल्दी मेहंदी शादी का ब्लॉग मैंने डाल रखा है ऑलरेडी, आप वहां जाकर देख सकते हैं। चैनल को SUBSCRIBE करके आप देख सकते हैं माशाल्लाह कितनी गज़ब का बना है हमारा फ़लूदा। घर में घर के इंग्रेडिएंट से बना है माशाल्लाह, गज़ब ढा रहा है और गर्मियों की शान और जान बन जाएगा हमारा कस्टर्ड Sevai Faluda. तो वीडियो देखने के लिए चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए जल्दी से और मुझे अपना कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़ और दुआओं में याद रखना।